बदायू में सभी प्रतियाशी जीतने के लिए लगातार कोशिश में लगे हैं वहीं S.P.K. धर्मेंदर यादव दो बार से सांसत बने इस बार जनता के बीच विकास कारियों को लेकर फिर हाजिर हैं इनी मुद्दों को लेकर धर्मेंदर यादव से खास बादशित की हमारी इस समधाता नगमा शुक ने आए आए आपको सुनाते हैं उन्हें क्या कुछ कहा है आपको लेकर जनता आपसे बहुत खुश है काफी खुश नजर आ रही है तो क्या कहेंगे आप आने वाले वक्त में क्या रहेगा आपको देखिए मैं सबसे पहले धन्यवाद दूँगा मानी नेता जी को मानी अख्लेश स्यादव जी को जेनों ने मुझे बदायू जैसी स चांदार सरजमी की सिवा का मौका दिया और जब मैं यहां आया था तो बहुत पिश्रापन मेरे सामने था मैंने मैसूश किया लोगों से समझा चीजों को और जब मानी अक्रेश जी मुखंती बने उत्तवदिश में 2012 में 12 से लेकि 17 तक मैं एक भी दिन सुकून से नहीं बै अपने छेत्र के लोगों को जिनोंने हमारे कीवी मेहनत को सुईकार कर रहे हैं अप्रिसेट कर रहे हैं अन्मूनन ये बहुत कम नेताओं को स्वभाग मिल पाता है कि उनके छेत्र के लोग उनके कीवी कामों को अप्रिसेट करें मैं साइद को चुनिंदा खुश नसीवरा का निता होंगे में इसमें एक हूं एक तरफ जहां मिदाई शा की रिखिती वहीं बधाईव कि अगभादब इसलिए साद उरा क्या फान पजड़ा Спना के जुड़ा आइगा कि meडिया के सात्यों ने कि वह सकता सवाल करें और दोनों रेलियों की केवल तुलना करिए और समझे उसको और जो दोनों रेलियों में लोग आये थे उसी के अनुरूप इस बदायू के चुनाओं का पड़ाम होने जा रहा है इसे पहले भी हम बदायू आये थे यहां की जनता से मिले लेकिन रैली के बाद काफी चेंज हो गई है जो यहां की पबलीक है वो लगातार आपका नाम ले रही है कि बदायू से इस बार जो विकास कार हुए है उस पर धरमेंड यादो जी कोही चुनेंगे तो आने वाला जो कि पहलतन होगी और जिस भी सरकार में समाजबादियों की भागिदारी होगी या मानिय अख्लेस जी की कलम ताकत होगी हमारे गठवणन के नेताओं के मायोधी जी की कलम में ताकत होगी मैं उस ताकत का इस्तिमाल जरूर अपनी बदाईों की तरफ्चे के लिए पहले भी भी बाते कहीं और वादे किये उनको एक तो मेरे इमानदारी से पूरा करके दिखाया है और आने वाले समय के लिए अगर मैं कोई बात कहता हूं तो लोग हम पे भरुसा करते हैं और ये मानते हैं कि अगर धर्मेंद की बस चलेगा च्छमता होगी तो धर्मेंद बदाईयों क की तरकी के लिए कुछ नकुछ जरूर करते रहेंगे ये भरुसा बदाईयों के आवाम के बीच मैंने दस साल की महनत में कमाया है साइद मेरे जीवन की इससे बड़ी कोई पूजी और कमाई नहीं हो सकती जो बदाईयों का विस्वास मेंने कमाया है आपको लगता है कि बी में बहतर परिस्तियां हों तो मुझे जिन्ता नहीं है कि कौन क्या करेगा कौन दो पे आएगा तीन पे आएगा हाँ ये जरूर देखना है कि कितने लोग अपनी जमानत बचा पाते हैं घंटी का बटन दबाईये और हिंदी खबर से जुड़ जाएए